हेलो गाइस, मेरा नाम है jatinagarwal। आप जुड़ चुके हैं The Bull of Dalal Street channel के साथ और आज जो एक IPO आ रहा है Angel Broking का, फोर्थ लार्जेस्ट ब्रोकर है इस कंट्री का। हमें पता है कि यहाँ जो बड़े-बड़े ब्रोकर्स हैं उनका बिजनेस बढ़ता ही जा रहा है एंड Angel Broking उसका बहुत बड़ा बेनिफिशियरी है क्योंकि लोग stock market के अंदर उतरते ही जा रहे हैं। Angel Broking के अंदर अकाउंट खुलवाने के लिए मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, अगर आप उस लिंक पे क्लिक करके अकाउंट खुलवाएंगे तो आपको एक फ्री डीमैट अकाउंट मिलता है एंजल की तरफ से। पहले साल के कोई अकाउंट मेंटेनेंस के चार्जेस नहीं है, कोई अकाउंट ओपनिंग चार्जेस नहीं है। एंजल की नई स्ट्रैटेजी है, they have also shifted to a kind of discount broking model. बीस रुपए पर लॉट चार्ज करते हैं फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस के अंदर एंड डिलीवरी पे कोई भी चार्जेस नहीं है, कोई ब्रोकरेज नहीं है। Angel Broking is definitely one of the largest broker in this country and ये और बड़ा होता ही जाएगा, तो इसमें डेफिनेटली अकाउंट खुलवाइए एंड Angel Broking के डीमैट अकाउंट से ही Angel Broking का IPO अप्लाई करें। Angel Broking जो कंपनी है 1996 में बनी थी और इंडिया का सबसे पुराना ब्रोकिंग हाउस में से एक है ये। इनकी कई सारी सर्विसेज हैं, अलग-अलग ब्रांड जैसे एंजल बी हो गया, आर क्यू हो गया, ए आर क्यू जिसको मैं कहता हूँ। इनका मार्केट शेयर अराउंड 6.3% का है, 2.15 मिलियन ऑपरेशनल ब्रोकिंग अकाउंट्स हैं एज ऑफ जून 2020। चौथा सबसे बड़ा ब्रोकर है, मैं आपको बता चुका हूं, and second largest in terms of incremental NSE clients in quarter one F Y twenty one. तो एंजल ने बहुत ज्यादा अकाउंट्स खोले, मैंने आपको बताया जैसे इनकी स्ट्रैटेजी शिफ्ट हुई है, इन्होंने बहुत ही अच्छे से मार्केट को कैप्चर किया है एंड बहुत बड़ा ब्रोकर है, तो आपको यहाँ पे अकाउंट खुलवाते हुए कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। क्या-क्या चीजें प्रोवाइड करते हैं गाइस, तो जैसे बड़े ब्रोकर्स होते हैं सारे तो वो सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। कॉल एंड ट्रेड हो गई, ब्रोकिंग हो गई, मार्जिन ट्रेडिंग फैसिलिटी हो गई, इन्वेस्टर एजुकेशन हो गया, लोन अगेंस्ट शेयर हो गया, रिसर्च सर्विसेज हो गई, काफ़ी सारी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। पैन इंडिया प्रेजेंस है, कोई भी दिक्कत की बात नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इनका रुपीज इन मिलियन में दे रखा है इन्होंने सब कुछ, बट मार्केट को इन्होंने बहुत अच्छे से कैप्चर किया है। एक बार इनका डेफिनेटली ड्विंडल डाउन हुआ था प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, बट इनको बहुत जल्दी समझ आ गया था कि इनको कैसे अपनी स्ट्रैटेजी रिवैम्प करनी है। And since then we have seen a consistent growth. इस साल की भी जो ग्रोथ है काफ़ी अच्छी लग रही है आती हुई। एंड एंजल ने अगेन मैं वही कह रहा हूँ कि मार्केट को बहुत अच्छे से कैप्चर किया। और जैसा कि मैं आपसे हमेशा कहता हूँ कि आप बड़े ब्रोकर्स के पास रहिए, जो स्टैब्लिश ब्रोकर्स हैं उनके पास रहिए। Again I have nothing against the smaller brokers, but Fairwell Securities में क्योंकि मेरा अकाउंट था और फेयरवेल सिक्योरिटीज बैंकरप्ट हो गया एक दिन, फ्रॉड कर दिया उसने, तो मैं यही सजेस्ट करता हूँ कि बड़े ब्रोकर्स के पास रहिए। एंड एंजल में मेरा खुद का अकाउंट है तो मेरे को आज तक कोई दिक्कत नहीं आई है। हो सकता है सबका पर्सनल एक्सपीरियंस थोड़ा अलग रहता हो, बट कभी भी मेरे को ऐसा मेजर क्रैश देखने को नहीं मिला एंजल के अंदर जिसके अंदर की मेरी ट्रेड नहीं डल रही है, मैंने इनको कॉल एंड ट्रेड की फैसिलिटी यूज़ करनी चाहिए और वो नहीं हो पाया। तो Angel Broking के अंदर हम देख लेते हैं कि IPO खुल रहा है आज सितंबर 22 को, सितंबर 24 को बंद हो जाएगा। 49 शेयर्स का लॉट है, 306 रुपये पे आपको इसमें IPO में अलॉटमेंट आएगी।
और प्री इशू शेयर होल्डिंग 65.42% की है प्रमोटर्स की। ये IPO लिस्ट हो जाएगा 5 अक्टूबर को ही। एक तारीख को आपको पता चल जाएगा कि आपको अलॉटमेंट आई है कि नहीं आई। अब इन दिनों हो क्या रहा है, IPOs में अलॉटमेंट आ नहीं रही है, मतलब मेरे को तो नहीं आ रही, आप लोगों को आ रही है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। बट मेरे को बिल्कुल भी अलॉटमेंट नहीं आ रही, तो मैं अप्लाई तो सारे में ही कर रहा हूँ। कैम्स और केमकॉन का देखते हैं क्या रिजल्ट रहता है। बट, uh, मेरे को पहले जो दो थे हैप्पीएस्ट माइंड्स के अंदर और रूट मोबाइल जो कि मुझे बहुत ही पसंद आई थी कंपनी, दोनों के अंदर मुझे अलॉटमेंट नहीं आई है। Angel Broking के अंदर मेरी सलाह क्या रहेगी आपके लिए? मेरी सलाह यही है कि आप इसके अंदर बिल्कुल बिल्कुल अप्लाई करें, इसमें कोई रीज़न नहीं दिखता मुझे ना अप्लाई करने का। अब गाइज मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा, अगर आप एंजल में अकाउंट खुलवाना चाहते हैं तो कितना सिंपल प्रोसेस है। मेरी कोई भी वीडियो के नीचे जा सकते हैं, यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है open demat account with Angel Broking, इस पे बस क्लिक करिए लिंक पे एंड ये लिंक आपको रीडायरेक्ट कर देगा। यहाँ पे बस आपको अपनी डिटेल्स भरनी है। नेक्स्ट स्टेप में आपको बस एक दो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होते हैं, जैसे पैन कार्ड, आधार कार्ड, अपनी फोटो, एंड अकाउंट आपका ओपन हो जाता है। कोई अपफ्रंट चार्जेस नहीं है, कुछ भी नहीं है। बहुत ही शानदार ब्रोकर है, कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए आपको। जैसा मैंने कहा था कि जीरो रुपीज़ लेते हैं डिलीवरी पे, बीस रुपये लेते हैं एफ एंड ऑर्डर पे। मैं इसको खुद यूज़ कर रहा हूँ, मेरे को आज तक कोई प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ी है। अगर आप किसी और ब्रोकर का भी अकाउंट खुलवाना चाहते हैं, यहाँ पे उनके भी लिंक्स हैं। बट Angel Broking का IPO आ रहा है। Angel Broking definitely is one of the largest broker in this country and is one of the finest brokers in this country. Angel के अंदर आज तक मुझे कोई दिक्कत नहीं आई एंड I hope कि आप लोग को भी ना आए। तो आप Angel Broking के अंदर IPO में अप्लाई करिए, बिल्कुल करिए, इस IPO को छोड़ने की जरूरत नहीं है। ग्रे मार्केट प्रीमियम के ऊपर जो अपडेट होगा तो वो मैं एक छोटी सी वीडियो अलग से बना ही दूंगा। मिनिमम आप इसके अंदर एक लॉट के लिए अप्लाई करिए, मैक्सिमम तेरह लॉट्स के लिए। बट गाइज मेरे से बहुत लोग पूछते हैं कि हम कितने लॉट्स अप्लाई करें। एक अकाउंट से, यानी एक पैन से, एक पैन होल्डर से, ये कह रहा हूं मैं, एक अकाउंट यानी ये नहीं कि मेरा कोटक में और एंजल में दोनों से कर दूं, एक पैन अकाउंट से, एक पैन नंबर से एक ही अप्लाई करना है लॉट, क्योंकि ओवर सब्सक्रिप्शन इतना हैवी चलता है इन दिनों कि अगर आप मल्टीपल अकाउंट से करेंगे या फिर आप मल्टीपल बिड्स करेंगे तो वो रिजेक्ट ही हो जाएंगी। मैक्सिमम अगर आप तेरह लॉट्स के लिए अप्लाई करते हैं तो भी आपको एक ही अलॉटमेंट आनी है, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूशन जिस हिसाब से होता है IPOs का, मैक्सिमम लोगों को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं ये IPOs। तो ऐसा नहीं है कि आपने तेरह लॉट अप्लाई करें तो आपके चांसेस ज़्यादा है, नहीं, कंसिडर एक ही होएगा वो। तो इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ अगर ओवर सब्सक्रिप्शन आ रही होती है किसी भी IPO के अंदर तो एक ही लॉट के लिए अप्लाई करें। एंड इन दिनों IPOs के अंदर ओवर सब्सक्रिप्शन बहुत हैवी चल रही है। रूट मोबाइल वगैरह के अंदर बहुत हैवी थी, हैप्पीएस्ट माइंड्स के अंदर बहुत हैवी थी, केमकॉन I think आज के दिन में ही ओवर सब्सक्राइब हो चुका है। तो बहुत हैवी IPOs में ओवर सब्सक्रिप्शन चल रही है, तो एक लॉट के लिए ही अप्लाई करें। तो गाइज कंक्लूडिंग this video, मेरी सलाह यही रहेगी कि आप एंजल के IPO में ज़रूर अप्लाई करें, होपफुली आपको इसके अंदर अलॉटमेंट आए। एंड मेरी एक और सजेशन रहेगी कि आप एंजल के डीमैट अकाउंट को खुलवा के ही Angel Broking के IPO में अप्लाई करें। तो अगर आपको डीमैट खुलवाना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अगर आप मेरे से कोई एजुकेशनल सर्विस या कोई एडवाइजरी सर्विस के लिए कंसल्टेशन वगैरह लेना चाहते हैं या बात करना चाहते हैं, डिस्कस करना चाहते हैं, तो मेरा ईमेल आईडी, वेबसाइट का लिंक, मेरा इंस्टाग्राम का लिंक, मेरा LinkedIn का link, even my mobile number is given in the description below. आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। I handle the educational side of the business and my business partner Yash Seth, who is a CFA, he handles the advisory side of business. तो आप उनको हायर कर पाएंगे जैसे ही आपको लगता है कि हाँ I need to you know have some portfolio construction type की फाइनेंशियल प्लानिंग एडवाइजरी, वो सारे साइट का अगर बिजनेस आपको चाहिए या वो सारी सर्विसेज आपको चाहिए तो फिर आप यश सेठ को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Again you just need to drop me a mail and I will get you in touch with him. Thank you so much for watching this video. I know मैं थोड़ा स्क्रीन पे नहीं आ पा रहा, मैं शिफ्टिंग में बिजी हूँ। बहुत ही जल्द अगेन टॉप नॉच क्वालिटी की वीडियोस आनी शुरू होएंगी। बीच में ऑफिस से वर्क करना शुरू करने की कोशिश करी थी बट वो पॉसिबल नहीं हो पाया है, तो अभी घर से ही काम करेंगे। And, uh, I hope you guys are staying at home, staying safe, and I will see you in the next one. Bye.